Hi friends, my name is Meet and you are watching Job Vacancy Updates YouTube channel. आज हम बात करने वाले हैं रेलवे की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, जहां पर आप इंडिया में किसी भी सिटी या स्टेट से बिलोंग करते हैं, एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। कैसे अप्लाई करना है, क्या-क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, हर चीज़ को स्टेप बाय स्टेप कवर करेंगे। आपको मैं इसमें बताऊंगी भी कैसे आपको किस स्टेप को फॉलो करके अप्लाई कर लेना है। सो आपने वीडियो को पूरा ज़रूर देखना है, तभी जाके आपको पता चलेगा कैसे अप्लाई करना है, क्या-क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है। सबसे अच्छी बात, यहाँ पे कोई एग्ज़ाम नहीं है, कोई फ़ी पे नहीं करनी है। टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट हर कोई अप्लाई कर सकता है। अप्लाई सिर्फ आपको ऑनलाइन करना है, कोई अदर मोड अप्लाई करने का नहीं है। ये बिल्कुल डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होने वाली है, डायरेक्ट आपकी इसमें सिलेक्शन होने वाली है, जिसमें आपका कोई एग्ज़ाम नहीं है, जो मैंने आपको इसमें पहले भी बताया है। और इसमें आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, कोई अदर मोड अप्लाई करने का नहीं है, क्योंकि इन्होंने स्पेशली मेंशन किया हुआ है यहाँ पे कि किसी और मोड से आपको इसके लिए अप्लाई नहीं करना है। हर एक चीज़ को मैं आपको यहाँ पे प्रॉपरली गाइड करूँगी, कैसे अप्लाई करना है, क्या-क्या प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है जो अब नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि मैं आपको प्रॉपर यहाँ पे गाइड करने वाली हूँ, जिससे आपका सक्सेसफुली अप्लाई भी हो जाएगा। किसी टाइप की कोई दिक्कत आपको इसमें नहीं आने वाली है। सो डायरेक्ट सिलेक्शन है, अप्लाई आपको ज़रूर से कर लेना है, चाहे मेल कैंडिडेट है चाहे फीमेल कैंडिडेट है, दोनों एलिजिबल है, दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात मुझे यहाँ पे खुद ये लगी कि टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट हर कोई अप्लाई कर सकता है। चलिए ज़्यादा टाइम न लेते हुए बात करेंगे रेलवे की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में। उसके लिए हम चलते हैं ऑफिशियल अपडेट के ऊपर, वहाँ पर चलकर बात करते हैं कौन-कौन सी वैकेंसीज आउट हुई है, किस वैकेंसी के लिए क्या रिक्वायरमेंट है, कैसे आपको अप्लाई कर लेना है। तो आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं ऑफिशियल अपडेट के ऊपर। यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप बात करते हैं कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है। टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट हर कोई अप्लाई इसमें कर सकता है, क्योंकि अलग-अलग वैकेंसीज है जो इस बार आउट हुई हैं। आप देख पा रहे हैं all India male female candidate apply कर सकते हैं। अप्लाई करना स्टार्ट हो चुका है इन वैकेंसीज के लिए। सिर्फ आपको इनकी ऑफिशियल साइट पर ही जाकर अप्लाई करना है ताकि कोई प्रॉब्लम आपको ना आए। उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें कौन-कौन सी वैकेंसीज आउट हुई है, सिलेक्शन कैसे आपकी इसमें होने वाली है, तो इसमें यहाँ पे इन्होंने हर चीज़ मेंशन की है। देखिए फ्रेशर्स कैंडिडेट एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं, मतलब क्या है कि कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है आपसे, ठीक है, हर कोई आप में से अप्लाई कर सकता है। अगर सिलेक्शन की बात करें, कोई यहाँ पे आपका एग्ज़ाम नहीं है, आपके यहाँ पे क्वालिफिकेशन के जो मार्क्स हैं ना, सिर्फ उसके बेसिस पे आपकी इसमें लगेगी मेरिट, उसके बेसिस पे बस आपकी इसमें सिलेक्शन होने वाली है। तो ये है आपके लिए प्लस पॉइंट। अप्लाई आपको ऑनलाइन ही करना है, जहाँ पे सबसे पहले आपको अपने आप को रजिस्टर करना है, उसके बाद लॉगिन करके अप्लाई करना है। किसी भी जॉब के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, registration is must, without registration you can't apply. उसके बाद फ़ी की बात करें, अनरिजर्व के लिए हंड्रेड रुपीज़ है, S C S T female के लिए कोई फ़ी नहीं है, विदाउट फ़ी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर अगर हम वैकेंसीज की बात करें, फिटर की है, electrician, welder, mechanic, machinist, painter, turner की वैकेंसीज है जिसमें आउट हो चुकी हैं। काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी आ चुकी है। अब यहाँ पे ना पहले देख लीजिए कि नोटिफिकेशन कैसे डाउनलोड होगा। स्क्रॉल करेंगे ना, ये देखिए रिक्वायर्ड लिंक है। पहला है नोटिफिकेशन डाउनलोड का, यहाँ पे आप आपने सिर्फ एक क्लिक करना है, नोटिफिकेशन डाउनलोड आपके सामने हो जाएगा। उसके बाद ये है अप्लाई ऑनलाइन का, यहाँ पे क्लिक करेंगे आप अप्लाई ऑनलाइन के यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं, जहाँ पे सबसे पहले आपको अपने आप को रजिस्टर करना है, उसके बाद लॉगिन करके अप्लाई कर लेना है। जैसे मैंने आपको बताया वैसे अप्लाई करना है, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली है। बाकी इसके अलावा जो वैकेंसीज है ये हमारी ऑफिशियल साइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, विजिट करके इन्फॉर्मेशन लेकर अप्लाई कर सकते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.